नमस्कार दोस्तों, मैं मीनाक्षी अपनी आज की इस वीडियो में लेके आई हूँ ये डिज़ाइन। यह है इसका फ्रंट पार्ट, आगे का हिस्सा, और ये है इसका बैक पार्ट, पीछे का हिस्सा। ये जो डिज़ाइन है, इस डिज़ाइन के लिए हमें चौदह के मल्टीपल में फंदों की ज़रूरत होगी, सात फंदे एक्स्ट्रा डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, और चार होंगे हमारे इसमें एच स्टिच, दो दो एच स्टिच दोनों तरफ। ये जो डिज़ाइन है टोटल छः सिलाई का डिज़ाइन है और आ, सात फंदों के ऊपर डिज़ाइन डलेगा। छः सिलाई बुनने के बाद हम जो अपना पैटर्न है उसको अल्टरनेटिवली चेंज करेंगे। एक बार सात फंदों के ऊपर, जब हम इसको चेंज करेंगे तो दूसरी तरफ सात फंदों के ऊपर। और ये जो डिज़ाइन है इसमें तीन सिलाई सीधी तरफ से है, तीन सिलाई उल्टी तरफ से है। उल्टी तरफ कोई पैटर्न नहीं है, सारे फंदे हमने उल्टे बुनने हैं, उल्टी सिलाइयाँ सारी उल्टी बुनी जाएंगी। आज का जो हमारा डिज़ाइन है वो हम डालेंगे 25 फंदों के साथ। 14 के मल्टीपल में 14 फंदे, सात फंदे एक्स्ट्रा डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए 21 फंदे और चार होंगे इसमें हमारे एच स्टिच, तो टोटल हुए 25 फंदे। ये मैंने अपनी सिलाई में 25 फंदे डाल लिए हैं और मैं अपनी बुनाई के सीधी तरफ हूँ। तो यहाँ से हम अपना पैटर्न बुनना शुरू करते हैं। 25 फंदों के साथ हम ये पैटर्न जो है शुरू करने लगे हैं और सीधी तरफ से शुरू करेंगे इसको। पहली सिलाई, पहला फंदा एच स्टिच है, उसको बिना बुने उतारेंगे, दूसरा एच स्टिच सीधा बुनेंगे। ये दोनों एच स्टिच इसी तरह से बुने जाएंगे हर सिलाई में। इसके बाद हमने उनको अपनी तरफ करके सात फंदे उल्टे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। सात फंदे उल्टे उल्टे बुनने के बाद सात फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। उनको अपनी तरफ किया, सात फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। ये हो गए सात फंदे उल्टे, दोनों एच स्टिच सीधे बुने जाएंगे। उल्टी तरफ से पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे और उसके बाद सारे फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। उल्टी तरफ की सारी सिलाइयां हमारी उल्टी बुनी जाएंगी। तो ये सारे फंदे हम उल्टे बुनेंगे।
अब आगे हम अपनी अगली सिलाई पे, दूसरी सिलाई जो सीधी तरफ़ से है हमारी, वो भी पहली सिलाई की तरह ही होगी। मतलब कि पहली सिलाई और दूसरी सिलाई सीधी तरफ़ से दोनों सेम होंगी। ये दूसरी सीधी सिलाई है, पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा सीधा बुना। अब सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात, दोनों एच स्टिच सीधे बुने जाएँगे। ये होगी हमारी सीधी तरफ़ से दूसरी सिलाई। उल्टी सिलाई वैसे ही बुनेंगे जिस तरह से हम बुन रहे हैं, सारे फंदे उल्टे। पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, बाकी के सारे फंदे हम उल्टे बुनेंगे। अब आगे हम अपने पैटर्न की अगली सीधी सिलाई पे, ये है हमारे पैटर्न की मेन सिलाई। पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे। ये दोनों एच स्टिच हैं। अब हमारे जो ये उल्टे फंदे पिछली बार हमने बुने थे, अब इनके ऊपर हमारा पैटर्न डलेगा। तो उसके लिए उनको सिलाई के ऊपर लपेटेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब फिर उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, चार फंदे बिना बुने उतार लेंगे इस तरह से, एक, दो, तीन और चार। चार फंदे बिना बुने उतारने से पहले ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटना है ताकि यहाँ पे हमारा एक नया फंदा बने। एक फंदा हमने पहले नया बनाया, एक फंदा हमें यहाँ नया चाहिए। अब चार फंदे हमने बिना बुने उतारे, पांचवा फंदा जो है उसको हमने सीधा बुनना है, ऊन को अपनी तरफ़ ही रखना है और पांचवें फंदे को इस तरह से हम सीधा बुनेंगे। पांचवा फंदा सीधा बुनने के बाद ये जो चार फंदे हमने बिना बुने उतारे थे, एक एक करके बुने हुए फंदे के ऊपर से पास करेंगे। ये हो गया हमारा पहला फंदा, दूसरा फंदा, ये हो गया तीसरा फंदा और ये हो गया हमारा चौथा फंदा। चार फंदे हमने जो है बुने हुए फंदे के ऊपर से पास किए, उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, एक फंदा सीधा बनाया, उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, दूसरा फंदा सीधा बुना। अब ये बीच वाले फंदे जो हैं, ये जो ऊन को हमने लपेटा था, इसके बाद ये बीच वाले जो सात फंदे हैं उनमें से हमने पहला फंदा बुना। तो ये हमारा पहला फंदा है, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और ये सातवां फंदा। ये जो बीच वाले सात फंदे हैं, उनको हमने प्लेन ही बुनना है। अब उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, एक फंदा सीधा बुना, उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, चार फंदे बिना बुने उतारे, एक, दो, तीन और ये चार। ऊन हमारी तरफ़ है, उनको सिलाई के ऊपर लपेट रखा है, चार फंदे बिना बुने उतारे, पाँचवें फंदे को सीधा बुना। अब ये चार फंदे जो हैं, बुने हुए फंदे के ऊपर से पास करेंगे। पहला फंदा, ये दूसरा फंदा, ये तीसरा फंदा और ये चौथा फंदा। उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, एक फंदा सीधा, उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, ये दोनों एच स्टिच बुनेंगे। तो यहाँ पे हमने जो चार फंदे थे एक तरह से हमने पाँच फंदे इकट्ठे बुने, मतलब कि चार फंदे हमने एक बुने हुए फंदे के ऊपर से पास किए। उसके जो वो चार फंदे पूरे करने के लिए एक यहाँ पे फंदा हमने ऊन लपेट के बनाया, एक यहाँ पे फंदा ऊन लपेट के बनाया, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तो ये होगी हमारे पैटर्न की मेन सिलाई। उल्टी तरफ़ से जो है सारे फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। इस तरह से हमारे पैटर्न का एक हिस्सा कंप्लीट हुआ, जिस तरह से यहाँ। अब पहले हमने डिज़ाइन यहाँ डाला यहाँ डाला, जहाँ पे हमने पहले उल्टी जो है ये दो गार्टर स्टिच रोज पहले बुनी थी, उल्टा उल्टा बुना था। अब हम पैटर्न को चेंज करेंगे, ये वाला डिज़ाइन यहाँ पे आ जाएगा और ये वाला डिज़ाइन इस तरफ़ आ जाएगा। तो अब हम छह सिलाई बुनने के बाद अपने पैटर्न को चेंज करेंगे। तो उसके लिए ये पैटर्न है हमारा, जो हमने मेन जो मेन सिलाई, जो मेन सिलाई में मेन पैटर्न था जो। अब हम यहाँ पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे, दोनों एच स्टिच हैं। जहाँ पे हमने डिज़ाइन डाला था, इन फंदों को अब हम सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। ये सात फंदे सीधे बुने। बीच वाले जो सात फंदे हैं उनको हम उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। इन, ये जो सात फंदे हैं इनके ऊपर डिज़ाइन है तो ये प्लेन बुने जाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। दोनों एच स्टिच ये भी सीधे बुने जाएँगे। उल्टी तरफ़ से सारे फंदे उल्टे बुनेंगे। अब आगे अगली सीधी सिलाई पे बिल्कुल पिछली सीधी सिलाई की तरह ही पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा सीधा बुना, सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात, दोनों एच स्टिच ये भी सीधे। उल्टी सिलाई पूरी हमारी उल्टी जाएगी। अब आगे अगली सीधी सिलाई पे पहला एच स्टिच बिना बुने उतारा, दूसरा एच स्टिच सीधा बुना, सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटा, एक फंदा सीधा बुना, ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटा, चार फंदे बिना बुने उतारे। अब एक फंदा सीधा बुना, चार फंदे एक एक करके बुने हुए फंदे के ऊपर से पास करेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, एक फंदा सीधा बुना, उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, सात फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। दोनों एच स्टिच ये भी सीधे। उल्टी सिलाई सारी हमारी उल्टी जाएगी। तो इसी तरह से ये जो छह सिलाई हैं, तीन सीधी तरफ़ से, तीन उल्टी तरफ़ से, इनको अल्टरनेटिवली चेंज करते हुए हम अपना पैटर्न पूरा करेंगे।